Hello friends, welcome to my channel. आज हम DOKKAI सोल्व करने वाले हैं ये वाली। इस DOKKAI का अगर साइज देखो तो बहुत ही छोटा है और मैं चाहता हूं कि दो मिनट के अंदर अंदर ये खत्म करूं आज। सो देखते हैं, चेक करते हैं कि हमसे हो पाएगी दो मिनट में। हाँ, अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मुझे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर आपको JAPANESE LANGUAGE में कोई दिक्कत आ रही है या फिर किसी और चीज़ के बारे में आपको जानना है। और अगर आपको ये वीडियोस पसंद आते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और इन वीडियोस की एक सीरीज चल रही है, ये पांचवी वीडियो है इस सीरीज की। तो आप अगर अपनी रीडिंग की प्रैक्टिस और करना चाहते हो तो मेरी पिछली जो चार वीडियोस हैं उनको ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और अगर मैं देखूं, ये हमारा है क्वेश्चन और इसमें लिखा हुआ है, सबसे पहले तो इसमें कोई गैप नहीं दिया हुआ, सारे के सारे अक्षर एक साथ में लिखे हुए हैं। तो हम पढ़ेंगे कि पहला लाइन लिखा हुआ है वाताशी ताची। पहला वर्ड है वाताशी ताची, मतलब हम, वी, वा, माई आसा, उतानो, उतानो रेंशु ओ शिमास। वो बोल रहा है वाताशी ताची हम, वा एक पार्टिकल हो गया, इसको इग्नोर करो। आगे है माई आसा, माई आसा मतलब आसा का मीनिंग होता है मॉर्निंग, ठीक है। तो माई आसा एवरी मॉर्निंग। उता, व्हाट इज उता? उता मीन्स सॉन्ग, ठीक है। रेंशु मीन्स प्रैक्टिस, ठीक है। शिमास मीन्स करना, ठीक है। वाताशी ताची वा माई आसा उतानो रेंशु ओ शिमास, हम हर रोज हर सुबह सॉन्ग का प्रैक्टिस करते हैं। ओके, ये हो गई आपकी पहली लाइन। सेकंड लाइन में इन्होंने लिखा है कि केसा, केसा नो रेंशु, मतलब केसा नो रेंशु, केसा मीन्स जो बीत चुकी है सुबह, मतलब आज सुबह, ठीक है। आज सुबह का जो प्रैक्टिस थी वो वा कुजी निजुप्पुनकारा इची जिकान देशता, मतलब जो सुबह उन्होंने प्रैक्टिस की है वो कब से थी? कहता है नौ बज के बीस मिनट से, काराम मीन्स से, ठीक है, और एक घंटे तक थी। अभी आपको पता चल गया होगा कि कब तक थी। नौ बज के बीस मिनट पे स्टार्ट हुई और दस बज के बीस मिनट पे खत्म हो गई, ये पता चल गया। नेक्स्ट लाइन है यहां से यामागावा सान, इस कांजी की रीडिंग नहीं दी हुई है तो मैं आपको बता देता हूं कि ये है यामा और गावा, ठीक है। यामागावा सान कोई बंदा है, तो दाई सान, दाई यामा सान, ओके, यामागावा सान तो दाई यामा सान वा खीमासेन देशता, खीमासेन देशता, ओके। सो यहाँ पे ये बता रहा है कि जो ये बंदे हैं ना, एक यामागावा सान हो गया और एक दाई यामा सान हो गया, ये कीमासेन देशता, कीमास मतलब आना और कीमासेन नहीं आना, और कीमासेन देशता का मीनिंग होता है कि नहीं आया था, देशता लग गया पीछे सेंटेंस में तो था में आ जाता है वो, ठीक है। आगे लिखा हुआ है थाका की सान, सॉरी थाका की सान वा निजुप्पुन ओसोकु खिमाश्ता, ठीक है। इसमें इसने क्या बोला है कि जो थाका की सान है वो सांजुप्पुन ओसोकु कीमाश्ता, तीस मिनट, सांजुप्पुन तीस मिनट ओसोकु मतलब लेट आया था, ठीक है, वो तीस मिनट लेट आया था। कौन? थाका की सान, ओके। सो क्वेश्चन है तादाशी मोनो वा दोरे देश का, ये रहा आपका तादाशी, फिर आपका मोनो वा, फिर दोरे देश का कौन सी है, मतलब आपको ऑप्शंस दिए हुए हैं उनमें से देखना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। तो पहले अगर मैं इसको थोड़ा सा रिवाइज करवा दूं, इसमें बोला क्या है कि हम जो सुबह हर रोज सुबह सॉन्ग्स की प्रैक्टिस करते हैं, उनको गाने की प्रैक्टिस करते हैं, तो आज जो सुबह हमने किया था प्रैक्टिस वो नौ बज के बीस मिनट से एक घंटे तक चली थी। आगे लिखा है यामागावा सान तो दाई जामा सान वा खिमासेन देशता, मतलब ये दो बंदे नहीं आए थे, यामागावा सान और दाई यामा सान। अगली लास्ट सेंटेंस में लिखा है कि थाका की सान वा सान जुप्पुन ओसोकु खिमाश्ता, थाका की सान जो बंदा है वो तीस मिनट लेट आया था, ठीक है। अभी हमने ऑप्शन पढ़ने हैं। पहला ऑप्शन है रेंशु ओ यासुंदा हितो वा सानिन देस, ये पहली लाइन में बोला है रेंशु प्रैक्टिस ओ यासुंदा हितो, ये हितो की कांजी है ये एक वाली, ठीक है, हितो की कांजी।
रेंशु यासुंदा मतलब रेंशु प्रैक्टिस, यासुंदा मतलब छुट्टी, लीव पे था। जितने बंदे थे वो थे तीन बंदे, ठीक है। अब हमने दो पढ़े हैं कि दो नहीं आए थे, तीसरा बंदा लेट आया था, आया तो था ना, इसका मतलब वो एबसेंट ही नहीं था। तो इसमें ये वाला जो हमारा ऑप्शन होता है वो ये गलत हो जाता है। सो नेक्स्ट ऑप्शन में हमें दिया हुआ है रेंशु वा कुजी निजुपुन कारा इचिजी मादे देस, ठीक है। इसमें लिखा है कि रेंशु जो प्रैक्टिस है वो नौ बज के बीस मिनट से
एक बजे तक है। तो हमने पढ़ा है कि एक बजे तक नहीं थी, वो तो सिर्फ एक घंटे तक थी, नौ बजे के बीच में बीस मिनट से लेके दस बज के बीस मिनट तक।
थाकाकी सान वा इचिजिकान रेंशु शिमाश्ता। जो ये थाकाकी सान था ये तो सबसे लास्ट में आया था ना। अगर मैं आपको दिखा दूं, ये जो थाकाकी सान है वो 30 मिनट लेट आया था। इस, इसका मतलब क्या था कि उसने सिर्फ 30 मिनट ही अपनी प्रैक्टिस की है। तो हमारा जो ये ऑप्शन है थर्ड ऑप्शन, ये गलत हो जाता है क्योंकि वो तो लेट आया था 30 मिनट, वो एक घंटा प्रैक्टिस कर ही नहीं सकता। सो नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा फोर्थ, थाकाकी सान वा कुजू कुजी गोजुपुन नी रेंशु नी किमाशिता। जो ये थाकाकी सान है जो लेट आया था 30 मिनट, वो नौ बज के पचास मिनट पे आया था। तो नौ बज के बीस मिनट, फिर उसके बाद अगर आप थर्टी मिनट ऐड करोगे तो नौ बज के पचास मिनट हो जाते हैं।
तो ये हमारा ऑप्शन जो है वो सही हो जाता है और यही इस पैराग्राफ का आंसर है।
फोर्थ ऑप्शन सही हो जाता है। आई थिंक आपको समझ आ गया होगा कि मैं इसमें आपको क्या बताना चाहता हूँ। सो, इसी तरह के अगर आप वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हो और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि अगर आपको कुछ सीखने को मिला है, कुछ इंटरेस्टिंग सीखने को मिला है तो मुझे भी मज़ा आएगा और वीडियोस बनाने में। और जो आपके साथ में पढ़ते हैं जापानीज़, उन लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करिएगा, उनको बहुत ही ज़्यादा हेल्प होगी। सो, मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।